अगर आप ब्रेकफास्ट में कुछ हल्दी सा खाना चाहते हैं तो मेरी इस वर्मिसिली रेसिपी को ज़रूट ट्राय करें ज्यादा सबजीयम के साथ और कम तिल में बनने वाले ये रेसिपी बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी आप उन्ने ब्रेकफास्ट के लिए ये और फिर लुइस बना के दे सकते हैं इसे बनाना बहुत ही आसान है अगर आप बच्चों के लुख से में पानिको कर लेना है पानी को हमें बहुत ज्यादा गरम नहीं करना है बस अस नरह से चएण चोटे बबल्स आने चाहिए जब पानी गरम हो जाएगा हमें इसे ग्यास पर से उताग लेंगे और इसमें वर्मिसली डाल देंगे सेवई उत्मा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने अनिल ब्रैंड की रैस वर्मिसली ली है या आपको किसी भी शॉप में या फिर किसी भी सूपर मार्केट में आपको अवेलेबल हो जाएगी अगर आप इसके बजाए MTR वर्मी सिली बनाना चाहते हैं तो आप उसे भी इसी तरह से बना सकते हैं अब हमें क्या करना है इस वर्मी सली को गरम पानी में डालना है और इसे 5 मिनुट के लिए हमें आईसे ही रख देना है हमें इसे गरम पानी में दालनें के बाद और इसे कुक नहीं करना है बस इसे ऐसे ही चम्मत से हिला की इसे 5 मिनुट के लिए ऐसे ही गरम पानी में रख देना है जितनी कॉंटिटी में आप इसे बना रहे हैं उसे साब से आप इसमें पानी दाल सकते हैं तो चलिए अब हम इसे ढख के पांच मिट के लिए ऐसे ही रख देते हैं तब तक मैं आपको सब्जियां दिखा देती हूँ एक तरह से हम इसे वेजिटेवल उपमा भी कहते हैं इसे बनाने के लिए यहां पे मैंने एक कैरेट को बारिक कट करके रखा है और थोड़ी सी क्यापसिकम और एक प्यास थोड़े से बॉइल मटर अगर आपके पास कच्छे मटर हैं तो आप वो भी दाल सकते हैं और थोड़ से बारिक कटे हुए बीन्स सारी सब्जियों को हमें इसी तरह से बारिक कट कर लेना है तो चलिए अब हम चलते हैं इसे बनाने के प्रसेस में सेवई उपमा बनाने के लिए यहां पे मैंने आदा कटोरी तेल लिया है हमें इसे बनाने के लिए ज्यादा तेल नहीं लगेग इन सबको हमें थोड़ा सा roast कर लेना है जैसे ही थोड़ा सा roast हो जाएंगे हम इसमें दालना है दो सूखी मिर्च अगर आप इसे बच्चों के lunch box के लिए बना रहे हैं तो इसमें सूखी मिर्च का ही इस्तमाल करना क्यूंकि ये ठीकी नहीं होती इसके बाद हमें इसमें दालना है थोड़े से करी पता इन सब को हमें थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है यानि कि हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे रोस्ट नहीं करना है बस थोड़ा सा ही इसको रोस्ट करना है जैसे कि इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए जब ये थोड़ा सा रोस्ट हो जाएंगे हम इसमें डालेंगे बारी कटी हुई प्यास प्यास को हमें इन सब के साथ एक बार चमज से मिक्स कर लेना है उसके बाद बची हुई सब्जियां को हमें इसमें डाल देना है जैसे की बीन्स और कैरेट बीन्स और कैरट पकने में थोड़ा सा वक्त लगता है इसलिए सबसे पहले हमें इन सबजियों को दालेंगे और इन सबको एक बार मिक्स करके हमें इससे सिर्फ एक मिनुट तक ही कूप करना है अब हमें इसमें दालना है एक चमच नमक और एक चमच हल्दी पोडर इन सबको ह एक बार हमें अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हमें इसे ढखकि एक मिड़ी तर पकने के लिए छोड़ देंगे इस आरी सब्स्से बहुत जल्दी पक जाती है तो आप इसे मिडियम लो फिलम पे ही से पकाना हई फ्लेम पे अगर आप इसे पकाएंगे तो ये नीचे से जल जाएंगे जब तक ये सबजियां पकते हैं तब तक जो हमने वर्मी सली को गरम पानी में दाला था उसकी तरफ चलते हैं तो अब हम इसे प्लेट हटा के देखेंगे 5 मिनिट के बाद अब देख सकते हो ये अच्छी तरह से कुक हो गई है अब मैं आपको एक तोड की दिखा देती हूँ अब आप देख सकते हो ये कितनी अच्छी तरह से पक गए हैं अब हम इसे एक छनी में इसका पानी निकाल लेंगे जिस तरह से हम नूडल्स को पानी में बॉयल करके पानी नितरने के लिए एक छनी में डाल देते हैं उसी तरह से हमें इसे गरम पानी में डाल के पानी नितरने के लिए रख देना है ये वरमिसली भी नूडल्स के जैसी एकदम खुली-खुली और लंबी तार जैसी दिखते हैं पानी नितारने के बाद मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये कितने अच्छी तरह से खुले-खुले और लंबे रेशेदार बने हैं अब देख सकते हो बस हमें इनकी सब्जियों में डालना है और इसे एक मिनिट के लिए कुक करना है अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि नूडल्स के जैसे कितने अच्छे और कितने खुले-खुले बने हैं अब हमें इसे फ़ोरन सब्जिएं मे नहीं दालना है एक मिनिट के लिए अच्छी तरह से पानी रिख देते हैं अब देखिए दूसरे सेड हमारी सब्जिएं भी अच्छी तरह से पक गई है हमने इन सब्झियां को मीडियम फ्लैम पे ही पकने के लिए छोड़ दिया था अगर आपके पास म्यागी मसाला अवेलेबल है तो आप वो भी दाल सकते हैं या फिर अगर आपके पास पास्ता मसाला है तो आप इसमें वो भी दाल सकते हैं जो भी मसाला आपके पास अवेलेबल है वो आप इसमें दाल सकते हैं ताकि इसका भी टेस्ट एक दम नोडल जैसा अब हम इसको इस तरह से mix कर लेते हैं बहुत हलके हातोंसे आपको इसे mix करना है वरना ये तूटने लगेंगे क्योंकि गरम पानी में ओर्रीडी पखे हुए होते हैं तो ये तो ये बहुत साफ्ट हो जाते हैं अगर आप चममझ से बहुत जोर-जोर से चलाएंगे तो इड्णी तो टूटने लगते हैं जिस तो हम नूडल्स को मिक्स करते दो चमप का इस्तमाल करते हैं, उसी तरह से हमें इसे मिक्स कर लेना हैं। अगर आपको मेरीडिष अच्छी लगी हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। और मुझे कमेंड करना भी न भूलें। मुझे आपके कमेंड का इंतिजार रहता है। अब हम इसको एक बार अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हमें इसमें दालना है कच्छा नारियल, ग्रेट किया हुआ, यह उप्षेनल है, अगर आप होटेल एर रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट चाहते हैं, तो आप इसमें ग्रेट किया हुआ कच्छा नारियल ज़रूर दाले आब हम इस कच्छे नाडीयल को इन साथ अच्छी तरह शेलन के मिक्स कर लेंगे एक बार जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तब हम इसे ढखके एक मिनुट के लिए लो फ्लेंपे इसे छोड़ देंगे एक मिनुट के बाद आप देख सकते हो हमारी सेवई उपमा या फिर विजिटेवल वर्मी से लिए बनके तयार है अब हमें इसमें आखिर में दालना है बारी कटीव हरी धनिया उन सबको एक बार अच्छी तरह से मिक्स करके हम इसे सर्व कर सकते हैं तो अब हमारा सेवई उपमा परफेक्ट तरीके से बनके तयार है है ना इसे बनाना बहुत ही आसान अब आप देख सकते हो यहां पे एक इतने अच्छी तरह से कितने खुले खुले बने हैं अगर आप इस सेवई उपमा के रेसीपी को मेरे बताय तरीके से बनाएंगे तो ये परफेक्ट बन के तैयार हो जाती है तो चलिए अब हम चलते हैं इसे सर्फ करने के प्रसेस में अगर आप इसमें चाहे तो नीमबू का रस भी दाल सकते हैं अगर आप इसमें नीमबू का रस दालना चाहे तो ग्यास बन करने के बाद ही इसमें दालना नीम्बू का रसदाले से या और भी नूडल्स के जैसे खिले-खिले हो जाते हैं और इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में जरूर से ट्राइ करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि मेरी रेसीपी आपको कैसी लगी अगर आप अपने बच्चों को एक बार लंच बॉक्स में बना की देंगे ना तो बच्चे बार बार इसी को खाने की फर्माईश करेंगे ज्यादा सबजियों के साथ और कम टेल में बनने वाला ये हिल्दी ब्रेकफस्ट बच्चों के लिए भी बहुत हिल्दी होता है तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें